नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं SAINIK SCHOOL और MILITARY SCHOOL के लिए एक ऐसी सीरीज जो चला रहा था अभी तक, जो आपके पिछले वर्षों में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं को आगे सोल्व कराने वाला हूँ। पिछली बार भी ये क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए हैं, तो सबसे पहले मैं आज जो आप पढ़ाने वाला हूँ वो हमारा जो टॉपिक है जर्मिनेशन एंड सीड डिस्पर्सल। तो इस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं 2018 से लेकर 20 तक, वो सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। तो discuss about 2018 and 20 previous year question paper. चलिए पहले हम शुरू करते हैं। The flow of seed far away from their parents plants is known as. किस तरीके से जो पेरेंट्स प्लांट होते हैं वो, अ, फ्लो करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह पे उनके लगे होते हैं, तो उनका बताना है। तो यहाँ पर इसके जो ऑप्शन है और ये कब क्वेश्चन पूछा गया है ये भी मैं आपको बताता जाऊंगा। सबसे पहले हम इसके बारे में बात करते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर जो है इस क्वेश्चन का वो बेटा सुन लीजिए, इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ए। क्या है राइट आंसर इसका? ए है। और इसका जो राइट आंसर मतलब डिस्पर्सन होता है, यानी कि वो फ्लो होते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, जैसे हमारे कपड़ों में चिपक के आ जाते हैं, जूते में आ जाते हैं, उसको बोलते हैं सीड डिस्पर्सन। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number second, which of the following are agents of dispersal. Agent of dispersal क्या होता है ये आपको बताना है। तो सबसे मैं पहले बता देता हूं, एजेंट डिस्पर्सल का मतलब होता है बीजों को फैलाने वाले। क्या मतलब होता है बेटा इसको? बीजों को फैलाने वाले कौन-कौन से होते हैं, किस-किस माध्यम से बीज फैलते हैं, तो ये हमको आंसर देना है इसका। तो इसका जो मेन जो राइट आंसर होगा ना, वो सबसे पहले देखिए किसके द्वारा फैल सकता है। देखिए यहाँ पे मैं पिक्चर भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूं आपको, ये पिक्चर दी हुई है, यहाँ पर इस पिक्चर को देखिए किसके द्वारा फैल सकता है। देखिए कोई फूल होता है वो कंप्लीट होने के बाद अ, उसको कोई तोड़ता नहीं है, वो वहीं पर उसके बीज गिरते रहते हैं। जैसे गेहूं वगैरह आप काटते हो तो उसमें से झड़ते रहते हैं, सरसों वगैरह काटते हो तो वहीं से झड़ते रहते हैं। इस तरीके से, इस तरीके से फैलना। मटर की फली है अपने आप से पक जाती है तो फट जाती है, इस तरीके से फैलना। और हवा के माध्यम से, एक्सप्लेशंस के माध्यम से, एनिमल्स के माध्यम से, वाटर के माध्यम से, इस तरीके से तमाम तरीके होते हैं, उसके अनुसार ये सीड जो होते हैं वो सर्कुलेट होते हैं, इसको बोलते हैं seed dispersal, agent of seed dispersal. तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दीज. क्या राइट आंसर होगा बेटा इसका? राइट आंसर क्या है इसका? All of these. चलिए इसका जो राइट आंसर है ऑल ऑफ दीज, क्योंकि सबसे पहले विंड से भी फैलता है, वाटर से भी फैलता है, एनिमल के द्वारा भी फैलता है, क्योंकि एनिमल कुछ मुंह में खा रहा है और चलता जा रहा है तो उसके बीज, अ, आसपास गिरते रहते हैं, तो इस तरीके से इसको सीड डिस्पर्सल बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन अगले की तरफ चलते हैं हम बेटा। अ, क्वेश्चन नंबर हमारा नेक्स्ट है 3, external factors affecting seed germination include.
देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें हैं कि जो सीड जर्मिनेशन होता है उसमें एक्सटर्नल यानी कि बाहरी कौन-कौन से फैक्टर हैं जो बहुत अच्छा रोल अदा करते हैं। सबसे पहले हम आपको इसके बारे में बता देते हैं। वाटर बिल्कुल एक्सटर्नल है, ये भी रोल अदा करता है। हम पानी जब कोई पौधा लगाते हैं तो उसमें वाटर डालते हैं। देखिए यहाँ पे दिख रहा है वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, फोटोसिंथेसिस लाइट एनर्जी है और रेस्पिरेटरी हीट एनर्जी है। इन सभी के सहयोग से किसी भी पौधे को हम क्या करते हैं, उसको मदद करते हैं। इसको बोलते हैं एक्सटर्नल रिसोर्सेज। अब देखिए यहाँ पर इसका जो राइट आंसर क्या होगा तो वो भी आपके लिए बन रहा होगा कि इसका सर राइट आंसर बताइए पहले। तो मैं आपको बता देता हूं, इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, वाटर, बिल्कुल सही है, एक्सटर्नल रिसोर्स है, क्योंकि जब हम कोई फसल उगाते हैं तो उसमें हमको क्या लगाना पड़ता है, पानी देना पड़ता है। दूसरा क्या है, टेम्परेचर। ये दोनों क्या है, एक्सटर्नल इफेक्ट्स है। किसके लिए, किसके लिए है, जर्मिनेशन ऑफ इंक्लूड। किसी भी पौधे को उगाने के लिए हमें दो चीज़ों की बहुत ज़रूरी होती है, टेम्परेचर और वाटर के लिए। यही कारण होता है कि सीड के अकॉर्डिंग उसमें फसल की जाती है, यानी कि मौसम के अकॉर्डिंग उसमें फसल की जाती है। चलिए क्वेश्चन अगले की तरफ हम चलते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कहता है, देख लीजिए। ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, the condition in which the seed are prevent from germination is called. Question को फिर से सुनिए, the condition in which the seed are prevented from germination is called, क्या बोलते हैं? तो सबसे पहले मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। इसका जो राइट आंसर होगा वो है सीड डोरमेंसी, यानी कि जो सीड उगता है, सीड बनता है, उसको पौधा बनता है, तो इसको क्या बोलते हैं, सीड डोरमेंसी। क्या बोलते हैं इसको, सीड डोरमेंसी। इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा। देखिए सीड कोट क्या होता है, सीड कोट किसी भी बीज के ऊपर एक परत चढ़ी होती है। कभी आपने नींबू वगैरह का बीज इस तरीके से छील के देखा होगा तो आपको समझ में आ गया। डिस्पर्सन क्या होता है, फैलना होता है। और सीड डोर, डोरमेंसी क्या होता है, उसमें तना उगना, सीड का एक उसमें जैसे ये कोई सीड है, मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर एक छोटा सा कोट निकालते हैं तो इस तरीके से एक लगा होता है, वही होता है क्या, सीड डोरमेंसी। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर हम फाइव की तरफ चलेंगे। The conditions necessary for seed germination does not include. Question number हमारा फाइव क्या कहता है, देखिए, the conditions necessary for seed germination does not include, यानी कि आप सीधा ध्यान रखना है पौधे के लिए उगने के लिए क्या ऐसी चीजें जो आवश्यक नहीं है इंक्लूड करने के लिए, वो पहले उग आएगा उसके बाद उसकी जरूरत पड़ती है। क्या है, सबसे पहले वाटर, वाटर को तो पौधे की समय जरूरत होती है, ऑक्सीजन की भी जरूरत है, सनलाइट की भी जरूरत है, लेकिन एक ऐसा चीज है जो फर्टिलाइट है वो पौधा उगने के बाद जरूरत है, पौधा उगाने के लिए सबसे पहले जरूरत इसकी नहीं पड़ती है। चलिए हमने आज जो टॉपिक पढ़ा था वो आपको समझ में आ गया।
सीड एंड जर्मिनेशन हमने आज टॉपिक पढ़ा है और इसको बेटा पढ़ते रहिए और जब तक आप पढ़ोगे तभी आप आगे बढ़।